वैशनो देवी में बीजेपी का होगा आयोध्या जैसा हाल बारीदार समाज बीजेपी से नाराज मोदी ने नहीं किया वादा पूरा नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ हर्श भार्टवाज 2024 लोगसभा चुनाव के जब नतीजे आये तो आयोध्या में बीजेपी हार गए जिसकी चर्चा देश भर में हुई लेकिन आयोध्या जैसा हाल अब वैशनो देवी स्विधान सभा सीट पर भी क्या बीजेपी का होने वाला है ये बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अयोध्या और बद्रीनाथ उप्चुनाव में बीजेपी को मिली हार के बाद हिंदू आस्था के केंद्र के सीट पर भी सभी के नजरे टिकी हुई है क्योंकि श्री माता वैशनो देवी सीट पर बारिदार समाज की एहम भूमिका होती है और बारिदार समाज का वोट ही यहां पर हार जीतते करता है लेकिन ये समाज मोदी सरकार से खासा नाराज है यहां से बीजेपी को विरौत का सामना भी करना पड़ा दरसल जब BJP ने टिक्तो का एलान किया तो यहां से पहले रोहिद दूबे को टिकट दिया गया था लेकिन बारीदार समाज के विरोध के बाद BJP ने यहां से बलदेव राज शर्मा को टिकट दिया इस सीट पर 25 सेतंबर को वोटिंग होगी जहां BJP उमीदवार का मुकाबला कॉंग्रेस के उमीदवार भुपेंदर सिंग से होगा फिलाल इस सीट पर आगे क्या होगा और बारीदार समाज किसे जिताएगा और यह BJP से क्यों आराज है वो हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि आखर बारीदार समाज कौन है कौन है बारीदार समाज श्री माता वैशन देवी विधान सभा सीट पर बारीदार समाज की संख्या सबसे ज़्यादा है बारिदार समाज श्री माता वैश्न देवी को अपनी कुल देवी मानता है बारिदार समाज कहता है कि श्रीधर उन्हीं के वन्षत थे मानेता है कि माता ने श्रीधर को ही दर्शन दिया था श्रीधर को ही माता ने त्रिकूट परवत पर बसनी की बात बताई थी तभी से बारीदार समाज माता की सेवा में लगा है हालांकि अपने अधिकार के लिए बारीदार समाज आवाज उठाता रहा है 1986 में 30 अगस्त की रात को बारीदारों को गुफा से बाहर कर दिया गया था सभी अधिकार श्राइन बोर्ड को दे दिये गए थे बारिदारों की मांग है कि चड़ावे का एक हिस्सा उन्हें भी दिया जाना चाहिए साथ ही बारिदारों को श्राइन के अस्पताल और कॉलिज में नौकरी देने की भी मांग की गई बारिदारों की नराजगी इस बास से भी है कि 2014 में उधंपूर की रैली में नरेंद्र मोधी ने बारिदारों की बात की थी लेकिन उनके हक और आधिकार सुनिश्चित करने के लिए कुछ भी नहीं किया गया और उनको उनका हक नहीं मिला क्या बीजेपी को हराएगा बारिदार समाच श्रीमाता वैष्णोदेवी सीट पर बारिदार समाच की अबादी 15,000 से ज्यादा है बारिदार समाच का भूमांग कट्रा और पंथाल शेत्र में अच्छा दबदबा है बारिदार फंगर शमीती ने अध्यक्ष श्याम सिंग को निर्दलिये मैडान में उतार दिया है हालांकि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने कट्रा की रैली में फिर से बारिदारों के हग और अधिकारों की बात की लेकिन क्या बारिदार समाच उस पर विश्वास कर पाएगा ये बड़ा समाल है हालांकि पीम मोधी ने विश्वास जताया और अपने संबोधन में कहा कि बारीदार समाज के जो पुराने मुद्दे हैं उन्हे मैं जानता और समझता हूँ पीम ने कहा कि हमारी सरकार ने बारिदार समाज के बच्चों की बारवी क्लास तक की पढ़ाई के लिए स्कॉलर्शिप शुरू करवाई, समाज की वाओं को 9 करोड रोपे से ज्यादा की स्कॉलर्शिप दी गई, बेटियों की शादी के लिए मदद दी गई, पीम ने कहा कि स तमाज की मुद्दों को सुलजाने के लिए जरूरी कदम उठाए गाए हैं और आगे भी उठाए जाएंगे। फिलाल यहां आपको बता दें कि इस सीट से पूर्व मंत्री जुगल किशुर शर्मा निर्दलिये चुनावी मैदान में उतरे हैं। कॉंग्रिस के उमीदवार वुपेंदर सिंग 2008 के चुनाव में निर्दलिये लड़े थे लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। इस शेत्र में बीजेपी का दबदबा हमेशा से देखने को मिलता रहा है। लेकिन इस बार आयोध्या जैसा हाल श्रीमाता वैष्नदेवी सीट पर बीजेपी के लिए हो सकता है। फिलाल अभी कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि ये सब जम्मू कश्मीर की जनता पर निर्भर है और खासकर श्रीमाता वैश्णदेवी स्टीट पर बारीदार समाज पर जो ये तै करेगा क्या आखित बीजेपी को वो जिताएगा या फिर कोई और चेहरा बारीदार समाज को पसंद आएगा फिलाल आपको ये खबर कैसे लगे आप अपनी रायस पर जरूर रखेगा कमेंट शेक्षन में हमें जरूर बताएगा तमाम खबरों के लिए आप देखते रहेए श्रेश्ट भारत श्रेश्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेश्ट भारत